रादे रादे दोस्तों गोरी लाइफ लड़ो गोपाल चैनल में आप सभी का स्वागत है आज लेके चलूंगी हर्दोई में जहां लगती है नुमाईश देखने वाली चीज़े वहां पर बहुत सारा सास्ता सामान मिलता है दस रुपए में तीस रुपए में चालिस रुप दिन में बहुत ही ज्यादा धूप रहती है इस समय काफी अच्छा रहता है मौसम तो हम लोग शाम को आएं सुकून से फिर भी यहां पर भीड बहुत है दिन में तो इससे भी जादा भीड होती है अभी अंदर आप जाके देखेंगे कि कितनी भीड है तो चलिए देखते ह के अंदर वीडियो को लाइक जरू कर दीजिएगा दो यह देखें हर्दोई की है 29 और यहां लगा है बड़ा जूला और यह है नाव कितने में 30 रुपए में है हर चीज कैसी यह भीया यह आपकी यह सब मेक अप प्रोडक्ट है लेकमी को मिला यार अरे 30 रुपए में यह भीये एकस्पाइरी तो नहीं है आपके पास हर्माल है की अलग अलगा पांच रुपए क्या लेना है क्या लोगी पांच रुपए का हर आइटम है बहुत ही सस्ता है थर्टी रुपीस में मिला आए देखिए यूर रोस बाटर पता नहीं भाईया जूला यहां से दिख रहा है नमस्ते नमस्ते टीचस लाइफ में अक्सर ऐसा होता है कि भीड़ भाड इलाके में जब भी कभी आप जातें कोई न कोई स्टुडेंट जरूर मिल जाता है मैं नमस्ते और सर नमस्ते की आवाज आपके कानों तक जरूर पहुंसती है तो मेरे साथ तो अक्सर ऐसा होता है आप भी अगर टीचर है तो अपना अनुभव जरू कमेंट में शेयर करिएगा फिलहाल तो यह है एक्जिवेशन यहाँ पे छोटे छोटे स्टॉल लगे हुए हैं काफी सारी चीज़ें यहाँ कम दाम पे मिल जाती बहुत ही सज़ती वो मैं पहले आपको बता चुकी हूँ यह बैंगल्स लगी हुए उनली 20 एन 30 रुपीस में अगर आप हरदोई में हैं तो आप जल्दी से आ सकते हैं और हो सकता आभी चुके हों अगर आप हरदोई से बाहर हों तो आप देखने आ सकते हैं कमेंन करके जरूर बताइएगा कि हमारी शहर की एक्जिविशन आपको कैसी लगी आगे अभी और भी चीजें हैं दोस्तों कांटीनियू बने रहेगा और भी देखिएगा कि कितनी कम-कम चीजों में कितना-कितना आइटम यहां पे मिल जाता है कि आपके शहर में ऐसा होता है कोई ऐसा मेला लगता है यह कोई ऐसी एक्जिविशन लगती है जो बहुत ही सस्ती दाम में चीजें देता हो जहां पे स्टॉल लगे हों यहां पे देखी कपड़े भी लगे हुएं यह भी काफी सस्ते मिल जाते हैं यहां पे बहुत से लोग आते हैं खरीदते हैं और चले क्या कभी आपने पचास के छे कप में हैं वहीं अच्छी क्वास की हमारे आपनी मिलते हैं कप के लिए इस्पेशल नुमाईश लोग आते हैं अच्छे-चे कप ग्लास सेट लेके जाते हैं क्रॉकरी का समान बहुत अच्छा आता है और ही सारे ही स्टॉल लगे हुएं देखी 10 रुपए में क्या ही मिलता है आजकल लेकिन यहां पर बहुत कुछ मिलता है हमारी हर्दोई की नुमाईश में आप एक बार जरूर आएंगे मुझे लगता है यह वीडियो देखने के बाद की इतना सस्ता कहां मिलेगा तो अभी आपको लेके चलती हूँ शॉप के पास में देखते हैं क्या क्या रखा यह शॉप है इसमें देखिए 10-10 रुपए में क्या है बच्चों के कितने ही सारे खिलोने हैं पेंसिल है कटर है रबर बेंड है एन ओल डैट चीजें आप जो कि देख रहे हैं सिर्फ और सिर्फ 10 रुपए में मज़ा ही आने वाली है आज तो जो भी आएगा वो लेके जाएगा मैंने तो बहुत सारा सामान ले लिया है बात में आपके साथ वीडियो शेय फिर हम लोगों ने ढूना शुर्द शाकाहारी बाला जी फूड इस्टॉल यहां पर सफाई का विशेज ध्यान रखा जाता है तो मैं हमेशा यहीं आती हूं जब भी नुमाईश आती हूं दोस्तों इसके बाद मैं जाओंगी सॉफ्टी खाने जो कि यहां की फेमस रहती ह और जब नुमाईश लगती है तभी सॉफ्टी मिलती है ब्रिजवासी सॉफ्टी के नाम से दुकान फेमस है तो ब्रिजवासी के नाम से कोई भी किचा चला जाएगा जो ब्रंदावन प्रेमी होगा तो मैं यहीं आके खा रही हूं तो दोस्तों आपको फूड इस्टॉल क कैसे लगे एक्जीवेशन की क्या चीज अच्छी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए रादेगा